जय श्री राम प्रेमी भक्तजनों, प्रेमी भक्तों, आज सुबह वीडियो डाली थी कि कुंडलिनी शक्ति और सारे चक्रों को कैसे जागृत किया जाता है, यानी राम नाम के जप से कुंडलिनी शक्ति और सारे चक्र जागृत हो जाते हैं। तो कई साधकों के कमेंट आए कि हमें कैसे पता चलेगा कि हमारी कुंडलिनी शक्ति और हमारे चक्र जागृत हो रहे हैं। तो प्यारे भक्तों, हमने सोचा कि वीडियो ही बना देते हैं, क्योंकि कमेंट में जवाब देते हैं तो सब उसको देख नहीं पाते हैं। ध्यान से सुनिएगा प्यारे भक्तों, कुंडलिनी एक ऐसी महाशक्ति है, हमारे शरीर में होती है ये, और इसके जागरण पर अद्वितीय अनुभव होते हैं। मनुष्य के शरीर में रोमांच पैदा हो जाता है, उसका शरीर उसके काबू में नहीं रहता, उसके शरीर में कुछ अपने आप ही क्रियाएं होने लग जाती हैं। जब मनुष्य ध्यान मुद्रा में बैठता है तो उसको जैसे पहले ज़बरदस्ती अगर सांस रोकना पड़ता था, अगर कुंडलिनी जागरण होना स्टार्ट हो गई तो उसको अपने आप ही इच्छा होने लगती है कि मैं श्वास को खींचूं और इसको रोकूं। तो प्यारे भक्तों, उसको जब भी ध्यान में बैठता है साधक, तो जो हमारा मूलाधार चक्र होता है उसके पास आपको ऐसा महसूस होता है कि जैसे कुछ चलता है, कुछ फुदक रहा है। वो कुंडलिनी शक्ति का सबसे बड़ा संकेत होता है। और जब मूलाधार में जो हमारी कुंडलिनी शक्ति है वो जब जागृत होने लगेगी तो बाकी के सारे चक्र अपने आप जागृत हो जाते हैं, क्योंकि वो शक्ति जो होती है वो ऊपर ही जाएगी। फिर एक बार कुंडलिनी शक्ति जागृत होते ही सारी शक्ति ऊपर जाएगी, ऊपर जाएगी तो सारे चक्र भी अपने आप ही जागृत हो जाएंगे। क्योंकि आप ऐसा कमेंट करें कि बाकी चक्र कैसे जाए, सारे ही अपने आप होंगे। इसीलिए हमने आपको बोला था कि श्वासों का जप करें, राम नाम का जप करें श्वासों के साथ, तो आपकी कुंडलिनी शक्ति और सारे चक्र जागृत होते हैं। प्यारे भक्तों, जब भी आपको ऐसा अनुभव होने लगे कि आपको आध्यात्मिक ज्ञान की बातें अच्छी लगने लगी हैं, आपका ज्ञान अपने आप ही बढ़ने लगा है, आपके प्रश्नों के उत्तर आपको मिलने लगे हैं, तो ये भी एक बहुत बड़ा संकेत है कि आपकी कुंडलिनी शक्ति जागृत होना शुरू हो गई है। और अगर आप ऐसे ही करते रहे जो हमने बताया है राम नाम का जप सांसों के द्वारा, तो अति शीघ्र कुंडलिनी शक्ति पूरी तरह से जागृत हो जाएगी। मूलाधार में, मूलाधार चक्र में कंपन होने लगता है या जैसे फड़कने जैसा अनुभव होता है। और प्यारे भक्तों, जब ध्यान में आप बैठते हो तो आपको आपके इष्ट देव के दर्शन होने लग जाते हैं, और इष्ट देव के दर्शन होने लग जाते हैं तो ऐसा प्रतीत होता है आपको कि आप अपने इष्ट के बहुत ही करीब हो।
भगवान आपके बिल्कुल समीप हैं और आपको एक अजीब सी शक्ति महसूस होने लगती है अपने अंदर, अपने अंदर हल्कापन महसूस होने लगता है। और प्यारे भक्तों, जब फिर आप ध्यान में बैठते हो तो दोनों बोहों के बीच में आपको वो दिव्य प्रकाश पुंज दिखाई देने लग जाता है। कभी आपको आपके सिर में फड़फड़ाहट होने लगेगी। ये इसके संकेत हैं कि आपके सारे के सारे चक्र एक साथ जागृत हो रहे कुंडलिनी शक्ति के, क्योंकि कभी आपको हृदय के पास में कुछ कंपन सी महसूस होगी, कभी कुंडलिनी शक्ति मूलाधार में होगी फड़कन सी महसूस। प्यारे भक्तों, सारी दुनिया आपको अपनी लगने लगेगी, आपको भगवान की बातें ऐसी लगने लगेंगी कि आप मतलब ये लगेगा कि मैं हर पल बस उसका नाम ही जपता रहूं, नाम ही जपता रहूं, उसके अलावा और कुछ ना करूं। और अथाह ज्ञान आपके अंदर भरने लग जाता है अपने आप ही। तो प्यारे भक्तों, यही सब अगर आपको संकेत नज़र आते हैं तो समझो आपकी कुंडलिनी शक्ति जागृत होने लगी है, आपके चक्र जागृत होने लगे हैं और आप अपनी मंजिल के बहुत ही करीब हो। तो प्यारे भक्तों, उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी कोई प्रश्न हो तो कमेंट बॉक्स में प्रश्न कीजिएगा, हम आपका शंका समाधान जरूर करेंगे। अब हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। आज के लिए इतना ही। जय श्री राम प्रेमी भक्तजनों।